हेलो स्टूडेंट, आज हम जानेंगे क्लास 9 से हिंदी का चैप्टर 5 का सारांश, जिसका शीर्षक है नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया, जिसकी लेखिका हैं चपला देवी जी। बच्चों, इस पाठ की शुरुआत हम यहाँ से करेंगे। सन 1857 के विद्रोही नेता धुंधुपंत नाना साहब जब क्रांति में असफल होकर भागे तो अपनी बेटी मैना को साथ ना ले जा सके। मैना उनकी पुत्री थी। मैना कानपुर के पास बिठूर में ही पिता के महल में रहती थी। उसी समय अंग्रेजों के एक दल ने बिठूर पहुंचकर नाना साहब के महल को लूट लिया। अंग्रेज के सेनापति कहे कि तोपों के गोलों से महल को नष्ट कर दिया जाए। ऐसा कह रहा था तभी एक सुंदर बालिका बरामदे में आकर खड़ी हो गई तथा महल न तोड़ने के लिए अंग्रेज सेनापति से निवेदन करने लगी। उस छोटी उम्र की लड़की के दुखी चेहरे को देखकर सेनापति को उस पर दया आ गई। उसने बालिका से पूछा कि वो महल को क्यों बचाना चाहती है, तो बालिका ने खुद सेनापति से ही प्रश्न कर दिया कि उस महल को वे क्यों तोड़ना चाहते हैं। तभी सेनापति ने उत्तर दिया कि यह महल विद्रोहियों के नेता नाना साहब का है, अतः उसे नष्ट करने का आदेश मिला है। बालिका ने कहा कि दोषी तो वो है जो शस्त्र उठाता है, यानी अस्त्र शस्त्र उठाता है। मकान तो जड़ पदार्थ है, इसने तो कोई अपराध नहीं किया, यानी मकान ने तो कोई अपराध नहीं किया, इसे नष्ट मत करिए। यह स्थान मुझे बहुत प्रिय है, इसकी रक्षा कीजिए। फिर बालिका ने यानी मैना ने बताया कि आपकी पुत्री, यानी वो सेनापति से कह रही है कि आपकी पुत्री मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी, जब वो थी तो आप भी मेरे घर आते थे तो मुझे अपनी पुत्री जैसा प्यार करते थे। उसकी मृत्यु पर मैं बहुत दुखी हुई थी। उसकी एक चिट्ठी अब भी मेरे पास है। तभी सेनापति ने याद किया। सेनापति ने मैना को पहचान लिया। वो बोला, मैं महल बचाने का प्रयत्न करूंगा। इसी समय अंग्रेजों का प्रधान सेनापति आउट्रम वहां आया और सेनापति हे से बोला, हे सेनापति का नाम है, से बोला कि नाना साहब का महल अभी तक तुमने उड़ाया क्यों नहीं?
तभी सेनापति हे ने कहा कि क्या किसी तरह नाना का ये महल बच सकता है? तो प्रधान सेनापति ने कहा, गवर्नर जनरल की आज्ञा मिलने पर ही बच सकता है। अंग्रेज नाना से बहुत नाराज हैं। नाना के वंश तथा महल पर दया दिखाना असंभव है। तभी सेनापति हे ने कहा, फिर लॉर्ड केनिंग यानी गवर्नर जनरल को इस विषय का तार दे देते हैं। प्रधान सेनापति आउट्रम ने कहा कि आप ऐसा क्यों चाहते हैं? हम इस महल को बिना नष्ट किए तथा नाना की लड़की को गिरफ्तार किए बिना नहीं छोड़ सकते। फिर सेनापति हे दुखी होकर चला गया। उसके बाद आउट्रम ने नाना के महल को घेर लिया। अंग्रेज सिपाही फाटक तोड़कर महल के अंदर घुस गए। उन्होंने मैना को बहुत ढूंढा, किंतु वो ना मिली। उसी दिन लॉर्ड केनिंग का तार आया, जिसका आशय इस प्रकार था कि लंदन के मंत्रिमंडल का मत है कि नाना की स्मृति चिन्ह तक को मिटा दिया जाए, इसलिए वहां की आज्ञा के विरुद्ध कुछ नहीं हो सकता। उसी समय कुर जनरल आउट्रम की आज्ञा से नाना साहब के सुविशाल राजमहल पर गोलीबारी होने लगी। घंटे भर में ही उसे मिट्टी में मिला दिया गया। उसी समय लंदन के प्रमुख पत्र टाइम्स में छपा, बड़े दुख का विषय है कि भारत सरकार दुर्दांत नाना को नहीं पकड़ सकी। हम अंग्रेज जीते जी अंग्रेज नर नारियों के नरसंहार का बदला लेना कभी नहीं भूलेंगे। सर टॉमस ने कहा कि सेनापति हे को नाना की बेटी पर दया करने की बात से हंसी आती है। शायद वो बुढ़ापे में उस महाराष्ट्री कन्या के सौंदर्य पर मोहित होकर अपना कर्तव्य भूल गए हैं। नाना की लड़की को हे के सामने फांसी पर लटका देना चाहिए। बच्चों, उसी वर्ष सितंबर को आधी रात के समय मैना महल के खंडहरों पे बैठी रो रही थी। पास में ठहरी आउट्रम की सेना ने उसे पकड़कर गिरफ्तार कर लिया। बच्चों, फिर क्या, मैना ने आउट्रम से जी भर कर रोने की अनुमति मांगी, किंतु कुर आउट्रम को उस पर दया नहीं आई। उसने मैना को गिरफ्तार कर लिया और कानपुर के किले में बंद कर दिया। फिर उसे धधकती आग में फेंक दिया गया। मैना जलकर भस्म हो गई।
आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, या फिर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।